हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MAHI 102 की बुक आधुनिक विश्व मॉडर्न वर्ल्ड को स्टडी करने वाले हैं। इसके अंदर में हम पढ़ेंगे all important topic of MHI 102 के बारे में। दोस्तों, इसका बेनिफिट क्या होगा, आपका एग्जाम आने वाला है, नज़दीक आ चुका है और एग्ज़ाम के टाइम पर आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप एक एक चैप्टर को जाकर स्टडी करो, डिटेल में स्टडी करो। तो इस समय बेनिफिट ये रहता है कि हम इंपॉर्टेंट टॉपिक को फाइंड आउट करें और पूरे बुक का जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको स्टडी करना स्टार्ट करें, जिससे आपका पूरा बुक भी कवर हो जाता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक भी कवर हो जाते हैं और एग्जाम में अच्छे नंबर लाने के लिए एक हेल्पफुल तरीका देखने के लिए मिलता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जिसके अंदर में हम MAHI की जो 102 की बुक है आधुनिक विश्व मॉडर्न वर्ल्ड, उसको स्टडी करेंगे और उसके सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को हम इस वीडियो के अंदर में देखने वाले हैं। इसी तरह की और भी जो बाकी बुक हैं उनकी वीडियोज़ ऑलरेडी बनी हुई हैं, तो आप जाकर हमारे चैनल पर देख सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें आपके बुक के बारे में, आधुनिक विश्व जो बुक है आपकी, बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। और अगर आपने आर्ट्स के स्टूडेंट हो, इलेवेंथ ट्वेल्थ में आपने आर्ट्स पढ़ी है, तो वहाँ पे जो भी टॉपिक आपने पढ़ा था वही टॉपिक आपको MA History के अंदर में भी रिपीट होते हुए दिखेगा। स्पेशली मैं बात करूँ तो जैसे आपका फ्रांसीसी क्रांति हो गया, नौकरशाही व्यवस्था हो गया, ठीक है, राज्य की अवधारणा हो गया, ठीक है, और आधुनिक लोकतंत्र के अंदर में क्या क्या चीज़ें होती है, कल्याणकारी राज्य क्या होता है, शीत युद्ध जैसी स्थिति और रूस सोवियत क्रांति जो हुई, इन सारे टॉपिक आपने अपने इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी पढ़ा है, बीए के अंदर में पढ़ा है, वही टॉपिक यहाँ पे रिपीट होने वाला है। बस एक जो आइडियोलॉजिकल थिंकिंग है वो थोड़ी सी इंप्रूव करने की जरूरत रहती है, यहाँ पे थोड़ा सा अलग लेवल पे आपको स्टडी करने की जरूरत रहेगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आप ये जो नंबर देख रहे हैं, नंबर वन, नंबर टू, ये आपके चैप्टर का नंबर है। इस तरह से आप इसको लेके चलेंगे। टोटल 26, 27 चैप्टर्स हैं आपके इस बुक के अंदर में, MHI 102 के अंदर में। और ये जो यहाँ पे डॉट्स के अंदर में जो टॉपिक्स दिख रहे हैं आपको, ये एक चैप्टर के अंदर में इतने टॉपिक हैं, आपको इन टॉपिक्स को स्टडी करने की जरूरत रहेगी और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कुछ टॉपिक ऐसे भी हैं जो टिप्पणी बेस कई बार क्वेश्चन बनकर आता है। जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पर बात करें, जैसे मुद्रण पद्धति हो गया या नया, नई शिक्षा पद्धति हो गई, ये कई बार टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बनकर आते हैं, जहां पे 10 नंबर के लिए टिप्पणी लिखना होता है, तो उसके लिए भी आपको यहाँ पे मैं सजेस्ट करते चलूंगा कि कौन सा टॉपिक टिप्पणी बेस्ड है और कौन सा क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे आएगा। सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है, जिसका पहला टॉपिक आपका आता है पुनर्जागरण का उदय। आप पहला और दूसरा चैप्टर को इंपॉर्टेंट चैप्टर के तौर पे मार्क करके चल सकते हो। अगर पहला चैप्टर में से क्वेश्चन बनकर आ रहा है तो सेकंड चैप्टर में से नहीं आएगा, अगर सेकंड में से आ रहा है तो फर्स्ट में से नहीं आएगा। नॉर्मल यही पैटर्न अभी तक चलता आया है IGNOU के अंदर में, बट आप दोनों टॉपिक को स्टडी करोगे। पुनर्जागरण का उदय होता क्या है, देखो एक ऐसा टाइम पीरियड आ गया ना जहां पे अंधविश्वास एकदम अपने चरम पर था वहाँ पर लोगों के अंदर में जन जागृति हुई, लोगों के अंदर में जागृति आई कि भैया ये तो गलत चीज़ है, इसको कैसे बाहर निकला जाए, तो उसको लेकर जो जन जागृति आई ना उसको हम पुनर्जागरण बोलते हैं। पुनर्जागरण का जो उदय देखने के लिए मिलता है आपको चौदहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी के बीच में देखने के लिए मिलता है। और ये कहाँ पर होता है? यूरोप के अंदर में पूरी तरह से जो सांस्कृतिक हलचल थी ना, वहाँ की जो विरासत, सांस्कृतिक विरासत, उसके अंदर में जो हलचल था ना, उसको लेकर यहाँ पे पुनर्जागरण का उदय के तौर पे देखा जाता है। इतावली भाषा का शब्द है रिनेशा, जिसका अर्थ होता है जागना या फिर पुनः जागरण, जिसके अंदर में लोगों के अंदर में जन जागृति आई, ठीक है, जागने लगे, उनके लोगों का दिमाग जो था ना खुलने लगा कि भैया ये तो गलत है, हमारी संस्कृति का यहाँ पे दोहन हो रहा है, उसके लिए वहाँ पर वो चीज़ें जागृत होती है। पुनः जागरण की जो शुरुआत है कहाँ पर होती है? तो इटली में होती है, ये चीज़ों को आपको याद रखना है। फिर इटली के बाद धीरे धीरे इसका जो विस्तार होता है जर्मनी, इंग्लैंड, फ्रांस और आदि कई जगहों पर इसका विस्तार आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। और जो ये बर्कहार्ट से रेनेसा शब्द का जो वर्णन किया गया है उसको नवीन संस्कृति उदय के रूप में किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे जो कहा जाता है ना पुनः जागरण, तो उनकी नवीन संस्कृति थी ना, नई संस्कृति, उसके उदय के लिए माना जाता है। मतलब एक तरह से अंधविश्वास इतना बढ़ गया था, उसके उसको उससे पीछा हटने के लिए, नई संस्कृति की ओर लौट लौटने के लिए और जो उनकी पुरानी धरोहर है उसको बचाने के लिए यहाँ पे पुनः जागरण का उदय किया जाता है। यहाँ पे पुनर्जागरण का जो पूरा टाइम पीरियड देखोगे ना, तो एक तरह से ये था कि जो उनकी सांस्कृतिक धरोहर है, वैदिक धरोहर है, आज के समय में भारत के अंदर में देखोगे तो बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं जो भारत की जो हिंदू सभ्यता है, सनातन धर्म है, उसको लेकर वर्क करते हैं कि हम उसको बचा के रख सकें, क्योंकि धीरे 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 करके उसको प्रहार किया जाता है अलग अलग तरीके से, जो पूरा जो रियल फॉर्म है ना उसको बदलने की कोशिश की जाती है। कई सारे इंटेलेक्चुअल ग्रुप्स होते हैं वो बदलने की कोशिश करते हैं, तो उसको लेकर तो सेम यहाँ पर भी यूरोप के अंदर में चीज़ें चल रही थी और आज भी धीरे धीरे ना चीज़ें ऐसी ही चलती हैं। अब यहाँ पे एक टाइम पीरियड ऐसा था जहाँ पे धर्म का बोलबाला बहुत बड़े लेवल पे पहुँच चुका था। पादरियों के हाथ में, जो वहाँ पे पादरी हुआ करते थे, चर्च व्यवस्था हुआ करती थी, उनके हाथ में पूरी तरह से पावर थी। वो अपने हिसाब से चीज़ों को रेगुलेट करने लगे थे, अपने हिसाब से उसको मूव ऑन करते थे कि भैया ये वाला चीज़ इस तरीके से सेट होगा। तो उसके खिलाफ यहाँ पे अपनी धर्म संस्कृति को बचाने के लिए यहाँ पे पुनः जागरण का उदय किया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। धर्मनिरपेक्ष विचार क्या होता है भैया? जहाँ पे सभी धर्म को समान मानकर आगे बढ़ा जाता है तो उसको हम धर्मनिरपेक्ष विचार के तौर पे देखते हैं, ठीक है। तो ये जितने भी नीचे के टॉपिक है ना, ये आपके टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पे कई बार आते हैं। तो धर्मनिरपेक्ष विचार आ जाएंगे आपके इसके अंदर में, और साथ ही साथ आपका नई शिक्षा पद्धति, कि नया शिक्षा पद्धति किस प्रकार का था, ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती हैं। और यहाँ पे आपको एक चीज़ और याद रखना है, जैसे नई शिक्षा पद्धति का मतलब क्या है कि जैसे ये पुनर्जागरण से पहले एक इनकी पैटर्न थी, शिक्षा पद्धति का पैटर्न था कि किस तरह से स्टडी किया जाना है। नई शिक्षा पद्धति के अंदर में क्या हुआ, पुनर्जागरण के बाद यहाँ पे विज्ञान को शामिल किया गया कि भैया नॉलेज तो चाहिए, नॉलेज के साथ साथ वहाँ पे साइंटिफिक नॉलेज की भी ज़रूरत है, उसको प्रूफ करो, तकनीक की ज़रूरत है उसको उसको लेकर आओ। इस तरह की चीज़ों के लिए यहाँ पे नई शिक्षा पद्धति का इस्तेमाल किया जाने लगा। जैसे आप देखोगे कि मैं यहाँ पे छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूँगा जैसे आ, हमारे भारत के अंदर में इस्लाम धर्म के अंदर में आप देखोगे तो थोड़े थोड़े छोटे छोटे वो तो मदरसे होते हैं जहाँ पे पढ़ाया जाता है, ठीक है, जहाँ पे मदरसे का नॉलेज दिया जाता है, जो तालीम दी जाती है वहाँ पे बेसिकली तालीम की जा जाती क्या दी जाती है तो धार्मिक धर्म से रिलेटेड तालीम दी जाती है। पर सिर्फ धर्म को सीख कर आप चीज़ें आगे इंप्रूव नहीं कर सकते, ठीक है। नॉर्मल आज की सच्चाई यही है। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे देखे मेरे जो सिर्फ उनको मदरसों के अंदर में वो तालीम मिली जहाँ पे उन्होंने उर्दू सीखा, बाकी चीज़ें सीखी, जो अपने जो भी उनका चीज़ें हैं वो सीखा। पर जब रियल लाइफ में आते हैं तो वो फेस करते हैं कि सर मुझे तो ये पढ़ने नहीं आ रहा, मुझे ये नहीं आ रहा, वो नहीं आ रहा, मैं ये कैसे करूँ, कोई एम नहीं है, कोई गोल नहीं है, किस तरह से आगे बढ़ें, ये चीज़ें हैं। तो वहाँ पे सेम इसी तरीके से नई पद्धति का इस्तेमाल किया जाने लगा, नई पद्धति के अंदर में विज्ञान तकनीक को शामिल किया जाने लगा, ठीक है। मुद्रण पद्धति क्या हुआ, मुद्रण पद्धति के अंदर में छपाई, प्रिंटिंग का काम, भैया आज आप जो पढ़ रहे हो ऑनलाइन है, हमारा तकनीक विस्तार हुआ, हम ऑनलाइन आकर यूट्यूब पर वीडियो बना रहे हैं, ठीक है, तो तकनीकी विस्तार है। तो उसी तरीके से मुद्रण पद्धति जहाँ पे पब्लिश करके, छपाई करके वहाँ पे बुक्स को लाया गया और आगे धीरे धीरे उसको बढ़ाया गया, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे चलती हैं। आपका पहला चैप्टर खत्म होता है। सेकंड जो चैप्टर है आपका, सेकंड चैप्टर का नाम है आपका ज्ञानोदय। ज्ञानोदय की जब हम बात करते हैं, ज्ञानोदय को कई नामों से जाना जाता है। अगर कहीं पर आपका लिखा जाए प्रबोधन काल क्या है तो भी ज्ञानोदय ही समझना आपको। विवेक का युग को भी हम ज्ञानोदय के तौर पर ही मानते हैं। यहाँ पे जरूरी नहीं है कि आपका ज्ञानोदय ही लिख कर आए, प्रबोधन लिख कर आए तो भी ज्ञानोदय, विवेक का युग लिख कर आए तो भी ज्ञानोदय। अब देखो यहाँ पे लोगों के अंदर में जन जागृति आ गई, लोगों को समझ में आ गया कि भैया मेरा धर्म ये है, संस्कृति है, मुझे ये पढ़ना है, मुझे ये पढ़ना है। एक तरह से पुनर्जागरण का मतलब ये था ना कि झुकाव जो हो ना पुनर्जागरण का, विज्ञान की ओर हो, तकनीक की ओर हो, जो तकनीक के अंदर में रियल सच्चाई है ना उसकी ओर हो। जैसे एक एग्जाम्पल और समझो पुनर्जागरण का, आज के समय में किसी को माता माई होता है, चिकन पॉक्स होता है, हमारे भारत में माता माई के तौर पर उसको ज़्यादातर हिंदू धर्म में मानते हैं, ठीक है। तो चिकन पॉक्स हुआ किसी को, तो पहले के टाइम में माना जाता है कि ये ऐसी बीमारी है कि मतलब भगवान ने श्राप दे दिया, कुछ और दे दिया, इस तरह से लेके चलते थे। पर विज्ञान के अंदर में देखा गया कि वो चिकन पॉक्स है, किसी तरह की एलर्जी के कारण से होता है, ठीक है। तो वहाँ पे वो दोनों चीज़ों का डिफरेंस था कि किस तरह से अंधविश्वास लोगों की जान ले रहा है, उसको लेकर यहाँ पे विज्ञान की ओर झुकाव बढ़ा, तकनीक की ओर झुकाव बढ़ा। तो सेम चीज़ यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। अब लोगों का, लोगों के अंदर में जन जागरण आ गया, लोग जाग चुके हैं, जन जागृति आ चुकी है। उसके बाद लोगों का ज्ञान उदय, प्रबोधन का काल शुरू हो जाता है, जहां पे लोग समझते हैं कि किस तरीके से आगे बढ़ना है, किस तरीके से संसार का निर्माण करना है, ठीक है, किस तरह से संसार आगे बढ़ेगा, इसके बारे में समझते हैं। प्रबोधन के काल में क्या होता है, यहाँ पे देखो कि प्रबोधन के काल के अंदर में विज्ञान के ऊपर में जोर दिया जाता है, विज्ञान बनाम धर्म चलता है कि धर्म बड़ा या विज्ञान बड़ा, कौन बड़ा, ठीक है, इस तरीके से चलता है। यहाँ पे जैसे मैंने एग्जांपल दिया ना चिकन पॉक का, तो यही यहाँ पे इसके लिए ही एग्जाम्पल था। इस तरह से धर्म और विज्ञान, यहाँ पे तकनीकी शिक्षा विस्तार, ये सब चीज़ों को लेकर काम किया जाता है। मनुष्य और समाज के बारे में बात की जाती है। तो ये जो टॉपिक है ना, ये कई बार एक ही क्वेश्चन के अंदर में बनकर आता है। ज्ञान उदय या प्रबोधन काल के अंदर में विज्ञान बनाम धर्म को समझाइए, या मनुष्य बनाम मनुष्य और समाज को समझाइए, मनुष्य किस प्रकार से वर्क करता है, समाज किस प्रकार से रिएक्ट करती है, उसके बारे में बताइए। तो इस तरीके से पूरा क्वेश्चन बनकर आता है। तो डिटेल में आपको ज्ञानोदय प्रबोधन के काल को आपको एक्सप्लोन एक्सप्लेन करना रहता है, ठीक है, दोनों सेम चीज़ है। इसके बाद अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। आप अगर इतिहास पढ़ते हो तो इतिहास के अंदर में आज आपके पास मौलिक अधिकार है, मौलिक अधिकार के बारे में जानकारी है, फंडामेंटल राइट्स के बारे में आप जानते हो। कहीं भी किसी मुसीबत में पढ़ते हो तो आप आराम से बोलते हो उसको एकदम पूरे ताव में कि मेरे पास मेरे अधिकार हैं। अधिकार आए कहाँ से? तो देखो, अधिकारों की जो सबसे पहली शुरुआत मानी जाती है ना, वो फ्रांसीसी क्रांति से ही हुई। फ्रांस के अंदर में फ्रांसीसी क्रांति हुई, कब हुई? तो सत्रह सौ चौरासी के अंदर में फ्रांसीसी क्रांति होती है। फ्रांसीसी क्रांति को हम एक तरह से ना वहां से मानते हैं, अधिकारों की क्रांति मानते हैं। इतना ज्यादा लोगों के ऊपर में दबाव बनाया जा रहा था, जो मजदूर वर्ग था, जो लेबर वर्ग था, उसके ऊपर में बहुत ज्यादा दबाव बनाया गया, जिसके बाद वहां पे फ्रांसीसी क्रांति होती है। फ्रांसीसी क्रांति के अंदर में तीन चीजों के बारे में बात की जाती है भैया, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के बारे में बात की जाती है कि भैया हमें तीन चीजें चाहिए। स्वतंत्रता मतलब हम आपस में एकदम समान आजाद हों, समानता आपस में समान हो, बंधुत्व हमारे पास पूरे राइट्स हो। इस तरह से तीन चीज़ों के बारे में बात की जाती है, बंधुता के बारे में बात की जाती है। और यहीं से पूरे यूरोप के अंदर में राष्ट्रवाद और संप्रभुता जैसी जो विचारधारा था उसका यहाँ पे विस्तार होता है। यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आएगा, फ्रांसीसी क्रांति क्या है, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ा, किस तरीके से अधिकारों की मांग की गई, ठीक है, यूरोप के अंदर में फ्रांसीसी क्रांति का क्या इम्पैक्ट रहा, इस तरह से क्वेश्चन बनकर आता है। तो आपको इसको भी स्टडी करना रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे अगला टॉपिक यहाँ पे देखोगे तो समाजवादी विचारधारा का विकास। अब देखो यहाँ पे ना एक समाजवादी विचारधारा क्या था, जहाँ पे समाज के अंदर में सभी लोग समान हैं, ठीक है। समाजवादी विचारधारा आपको डिटेल में पढ़ने के लिए मिलेगा कहां पर, तो रूस की क्रांति जब आगे पढ़ोगे, रसिया की क्रांति, तो उसके अंदर में आपको डिटेल में समाजवादी विचारधारा पढ़ने के लिए मिलेगा। समाजवादी विचारधारा अखिलेश यादव की पार्टी जो है ना, सेम समाजवादी पार्टी, उसी विचारधारा पे बनी है, बट आज के समय में हम मुझे नहीं दिखता कि कहीं पे उस तरह पे वर्क कर, कर रहे हैं। समाजवादी का मतलब क्या होता है कि अमीर गरीब जो ऊंच नीच क्या है, सब इक्वल है, ठीक है, किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं रहता, ठीक है। वहां पे धन के बंटवारे को लेकर, बाकी चीजों को लेकर बात की जाती है, ठीक है, सभी संसाधनों पे सभी का अधिकार हो, उसके बारे में बात किया जाता है, ठीक है, किसी एक का अधिपत ना हो। वहां पे मालिकाने हक के बारे में बात नहीं की जाती कि भैया ये मेरे पुरखों का है, मैं लेके चलूंगा। पर समाजवादी पार्टी के अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा, क्योंकि इलेक्शन चल रहा है तो उसके बारे में बात करूँ तो एक पार्टी बनी जो एक ही फैमिली की है और एक ही फैमिली उसको लीड करती है, जबकि समाजवादी पार्टी के अंदर में उसको चेंजेस करने की जरूरत रहती है, ठीक है, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तब वो रियल समाजवादी ही है ना। मैं भी मान लो समाजवादी विचारधारा को मानता हूँ, पर मुझे उस पार्टी में हिस्सा ही नहीं है, तो फायदा क्या। तो वो चीज़ें भी यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। बहुत सारे आज की इस वीडियो को देखने के बाद ना बहुत सारे कमेंट आएंगे कि सर आप तो पॉलिटिकली इस तरह से बांट रहे हो, ये कर रहे हो, कर रहे हो, तो बट कोई नहीं, आप स्टडी के पर्पज से पढ़िए, ठीक है, एग्जाम्पल से समझिए, वो बेटर है आपके लिए और बहुत ज़्यादा यूजफुल भी रहेगा। और एग्जाम्पल बहुत बार बहुत अच्छे होते हैं कि जिससे आपको ईजिली होता है, ईजी टू अंडरस्टैंड होता है कि आप कैसे टॉपिक को कनेक्ट कर सकते हो, कैसे टॉपिक से समझ सकते हो। तो जो फ्रांसीसी क्रांति की जो शुरुआत होती है सत्रह सौ चौरासी में फ्रांसीसी क्रांति होती है। सत्रह सौ चौरासी की फ्रांसीसी क्रांति के बाद कई सारे जो अधिकारों की जो लड़ाई होती है ना, मांग होती है, वो यूरोप भर में उठती है, धीरे धीरे पूरे विश्व के अंदर में इसका विस्तार होता है और यहीं से जो स्वतंत्रता समानता की बात होती है यहाँ पे फैलना स्टार्ट होती है। तो फ्रांसीसी क्रांति का डिटेल में आता है। ये पूरी क्रांति किसकी थी? तो मजदूर, किसान, ठीक है, इन सब की क्रांति थी, लेबर्स की क्रांति थी, जिसके बाद ये चीज़ें की जाती हैं। उद्देश्य की उपलब्धियाँ, ठीक है, उद्देश्य और उपलब्धियां क्या थी? इस क्रांति का उद्देश्य क्या था कि इनको इन अधिकारों की मांग हो सके, ठीक है, इनको ये अधिकारें मिल सके, जो स्वतंत्रता समानता की बात करें ये इनको मिल सके, ये उनकी उद्देश्य थी। उपलब्धियां यही थी कि इनको ये मिल गई, ठीक है। समय के साथ के इसके अंदर में अधिकारों की मांग बढ़ी, ठीक है, इलेक्शन के अंदर में वोटिंग की धीरे धीरे, मतलब और भी ये नहीं था कि यहीं पर ये अधिकार थम गए। एक बार स्वतंत्रता की उनको अगर मान लो मिलता है, राइट मिलता है, समानता का राइट मिलता है, तो धीरे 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 करके और भी चीज़ें उनको धीरे धीरे समय के साथ में परिवर्तन वहाँ पर देखने के लिए मिलता है। सरकार के अंदर में परिवर्तन होता है, सत्ता के अंदर में परिवर्तन होता है, लोकतंत्र की स्थापना होती है। तो यहाँ पे कई सारी उपलब्धियां के तौर पे देखा जाता है। फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत क्यों हुई है कि यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि भैया शुरुआत हुई क्यों? मैंने ये बताया कि फ्रांसीसी क्रांति है क्या, शुरुआत क्यों हुई। तो जब किसी भी चीज़ के ऊपर आप दबाव बनाते हो ना, तो अचानक से पुश अप करता है, वो एकदम अचानक से तोड़ कर निकलता है बाहर, ठीक है। तो जो भी मजदूर वर्ग था, किसान वर्ग था, उनके ऊपर धीरे धीरे टैक्स का लोड, बाकी चीज़ें, किसी दबाव बनाया जा रहा था। तो उसके बाद यहाँ पे फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत की जाती है, ठीक है। तो इसको डिटेल में मैंने टॉपिक में ऑलरेडी पढ़ा रखा है। एम एच आई एक सौ दो की जो आपकी एक सौ दो वाला ये जो बुक है, ये तो नई सिलेबस का है। जो एम एच आई जीरो टू की बुक है ना, उसके अंदर मैंने ऑलरेडी इन टॉपिक्स को पढ़ा रखा है और दोनों बुक के अंदर में कुछ डिफरेंस नहीं है, थोड़े बहुत टॉपिक चेंज है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो बार बार कमेंट कर रहे हैं कि सर आपने वीडियोज़ नहीं बना रखा है, तो we are facing some financial problem, that's why we are not able to make a videos. तो आपसे रिक्वेस्ट यही करूँगा कि जितनी भी बुक्स है ना, आप पुराने वाली बुक सिलेबस से पढ़ सकते हैं, वो आपके लिए बहुत यूजफुल रहेंगे। उनके अंदर में ऑलरेडी वीडियोस बनी हुई हैं डिटेल के अंदर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर, चैप्टर नंबर फोर, जहाँ पे हम बात करते हैं राज्य की अवधारणा। अब देखो, लोगों के अंदर में जनजागृति आ गई, लोगों के अंदर में ज्ञान उदय हो गया, लोगों को समझ आ गई कि क्या चीज़ है। लोग साइंस, विज्ञान, तकनीक को पढ़ना स्टार्ट कर दिए। उसके बाद लोगों को ये आस्किंग हुई कि भैया मुझे अधिकार चाहिए, अधिकार की मिल उनको हो गई, ठीक है, स्वतंत्रता समानता जैसे अधिकार भी उनको मिल गए। अब उसके बाद जब लोगों के पास अधिकार है, लोग है, ज्ञान है, तकनीक है, तो उसके बाद किसकी जरूरत पड़ती है? तो यहाँ पे पड़ती है जरूरत भैया राज्य की अवधारणा की। राज्य को लेकर कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट्स के बारे में बात की जाती है कि राज्य की अवधारणा है क्या। तो लोगों की मांग होती है कि हमें एक राज्य चाहिए, एक सीमा चाहिए कि भैया ये राज्य है, इसके अंदर में लोग रहते हैं, ये कानून व्यवस्था है, इसको इस तरह से रेगुलेट किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर राज्य की अवधारणा होती क्या है, किस तरह से राज्य की मांग हुई, इसके बारे में बनकर आता है क्वेश्चन। राज्य की जो उदारवादी अवधारणा, उदारवादी लोग जो लिबरल लोग हुआ करते थे, उनकी क्या विचारधारा थी, किस तरह से राज्य को रेगुलेट किया जाता है, उदारवादी विचारकों ने क्या बोला, उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। मार्क्सवादी विचारधारा और गांधीवादी विचारधारा क्या था। गांधीवादी विचारधारा की अगर आप बात करोगे तो गांधीवादी विचारधारा के अंदर में राम राज्य की कल्पना की जाती है कि राज्य किस प्रकार से होना चाहिए, तो सीमा विहीन होना चाहिए, कोई सीमा बाउंड्री नहीं होनी चाहिए और राम राज्य के तौर पे स्थापित किया जाना चाहिए। तो इस तरह से गांधीवादी विचारधारा आती है। वहीं पे मार्क्सवाद की बात करो तो वहाँ पे समानता की बात करते हैं कि समाजवाद जैसी व्यवस्था होनी चाहिए, समाज के अंदर में सभी लोग इक्वल होने चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से मार्क्सवाद की विचारधारा यहाँ पे वर्क करती है। तो यहाँ पे उदारवादी अवधारणा क्या होती है राज्य के अंदर में, मार्क्सवादी और गांधीवादी परिप्रेक्ष्य क्या है राज्य के अंदर में, वो आप यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे। यहाँ पे जो चौथा टॉपिक आता है नारीवादी। नारीवादी, नारी का रोल क्या है, फीमन वुमेन का रोल क्या रहता है एक राज्य के अंदर में, किस तरह से वुमेन्स के राइट्स की बात की जाती है, उनके अधिकारों की बात की जाती है, उनके अधिकारों की समीक्षा की जाती है, उसको लेकर यहाँ पे नारीवादी सिद्धांत आते आता है, ठीक है। तो यहाँ पे राज्य के सिद्धांत की बात करनी है, ठीक है, समझाना है राज्य के सिद्धांत होता है क्या, राज्य की डिमांड किस तरह से, किस तरह से सीमा विहीन राज्य की मांग की जाती है गांधीवादी परिप्रेक्ष्य के अंदर में। और जैसे ये टॉपिक जब आप लिखोगे ना तो सबसे पहले आप एक्सप्लेन करोगे कि राज्य का सिद्धांत है क्या, और उसके बाद आप उदारवादी अवधारणा, मार्क्सवादी अवधारणा, गांधीवादी अवधारणा और नारीवादी सिद्धांत को तीनों चारों को यहाँ पे एक्सप्लेन करके टॉपिक को बड़ा कर सकते हो, ईजिली लिख सकते हो। तो एक टॉपिक स्टडी करोगे, बाकी नीचे के तीनों टॉपिक आपका कवर हो जाएगा, ठीक है, और नीचे के तीनों करोगे तो भी आपका ऊपर का हो जाएगा, ठीक है। तो एक स्टडी करो, तीनों हो जाएंगे और इजी रहेगा। कई बार ये क्वेश्चन जैसे है ना, मार्क्सवादी की अवधारणा या राज्य की उदारवादी अवधारणा, टिप्पणी बेस भी आ जाते हैं दस नंबर के लिए, तो इसको भी यहाँ पे स्टडी कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव की अगर, ओ, चैप्टर नंबर फाइव की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे नौकरशाही व्यवस्था की बात करते हैं। अब देखो यहाँ पे लोगों को पुनः जागरण हुआ, ज्ञान की जरूरत पड़ी, ज्ञान की ओर बढ़े, धर्म को छोड़कर यहाँ पे नई शिक्षा पद्धति की ओर बढ़ते हैं, ज्ञानोदय की जरूरत पड़ती है, ज्ञानोदय का विस्तार होता है, ठीक है, अधिकारों की मांग की जाती है, राज्य की अवधारणा आती है, राज्य बन जाते हैं उनके पास। अब लोगों का जन जागृति हो चुका है, ज्ञानोदय हो चुका है, अधिकार मिल चुके हैं, राज्य बन चुका है। अब राज्य को रेगुलेट कैसे किया जाए, किस तरीके से चलाया जाए, तो उसके लिए नौकरशाही ब्यूरोक्रेट सिस्टम की जरूरत पड़ती है। जो राजा होता है उसने कोई रूल बनाया कि भैया इस तरीके से राज्य चलेगा, या मंत्री नेता जो होते हैं उन्होंने रूल बनाया कि ये वाला टैक्स इस तरीके से लगेगा, तो क्या टैक्स कौन इंप्लीमेंट कराता है? नौकरशाही व्यवस्था इंप्लीमेंट करवाता है। जितने भी व्हाइट कॉलर जॉब के आपके दिखेंगे ना आईएएस आईपीएस अधिकारी, ये सारे नौकरशाही व्यवस्था के तौर पे आते हैं, जो एक राज्य को चलाते हैं, एक देश को चलाते हैं। जो देश की नब्ज होते हैं ना वो ये होते हैं। अगर ये काम करना बंद कर देना, पूरी सिस्टम व्यवस्था ठप हो जाए। मोदी जी अकेले क्या कर लेंगे? कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, मोदी जी कुछ नहीं कर सकते जब तक ये नौकरशाही व्यवस्था उनके कंट्रोल में ना हो, उनकी बात ना सुने, ठीक है। नौकरशाही व्यवस्था आपकी सेना से लेके ना आपकी जितने भी चीज़ें ना, जो भी चीज़ें पूरे कंट्री के अंदर में होती हैं, वो नौकरशाही व्यवस्था रेगुलेट करती है, वो कंट्रोल करती है, ठीक है। तो उसके लिए नौकरशाही व्यवस्था बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। तो यहाँ पे नौकरशाही व्यवस्था किस तरह से वर्क करता है, क्या पूरा नौकरशाही व्यवस्था का रूल रेगुलेशन है, नौकरशाही व्यवस्था की शुरुआत कैसे हुई चीन के अंदर में, जापान के अंदर में, इस सब चीज़ों के ऊपर भी, भी आता है, ठीक है। यहाँ पे ट्रेड यूनियन और नौकरशाही व्यवस्था लास्ट ईयर एक क्वेश्चन आया हुआ था। तो ट्रेड यूनियन मतलब क्या होता है, व्यापार संघ के अंदर में नौकरशाही व्यवस्था किस तरह से है। आप एक अगर कंपनी के अंदर में भी देखोगे तो मालिक ने बोला कि भैया ये वाला काम करवाना है, तो मालिक के नीचे कई सारे इंप्लॉइज होते हैं, जैसे मैनेजर हो गया, सेल्स इंचार्ज हो गया, ठीक है। तो ये क्या है, एक तरह से ये नौकरशाही लोग के तौर पे ही ट्रीट करके चल सकते हैं आप इनको, जो मार्केट के अंदर में किस तरह से क्या चीज़ें होना है वो अपडेट देते हैं, किस तरह से कोई रूल है, कोई नया प्रोजेक्ट है, कोई नया टारगेट है, उसको इंप्लीमेंट करवाना है, वो लागू करते हैं, ठीक है। तो किस तरह से चीज़ें चलती हैं वो वहाँ से तय होता है। तो नौकरशाही व्यवस्था संसार को रेगुलेट करने के लिए, राज्य को रेगुलेट करने के लिए, व्यवस्था को रेगुलेट करने के लिए, चलाने के लिए यहाँ पे वर्क की जाती है। आधुनिक विश्व के अंदर में नौकरशाही व्यवस्था का क्या अवधारणा है वो आप यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो। जो मॉडर्न वर्ल्ड है, मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर में नौकरशाही व्यवस्था का क्या मतलब है ये आप यहाँ पे बता सकते हो। ये वाला जो टॉपिक है लास्ट ईयर आ रखा था, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आपको स्टडी करके चलना है। चैप्टर नंबर सिक्स जहाँ पे हम बात करें आधुनिक विश्व के अंदर में लोकतंत्र। अब जो मॉडर्न वर्ल्ड है उसके अंदर में लोकतंत्र व्यवस्था किस प्रकार का है। आज के समय में भारत के अंदर में एक बहुत बड़ा एक ना स्लोगन चल रहा है कि लोकतंत्र खतरे में है, ठीक है, जो एक बहुत बड़ा मुझे लगता है ना फ्रॉड है, ठीक है। और अगर आप इस विचारधारा से सहमत हो कि भारत के अंदर में लोकतंत्र खतरे में है, तो रियली आप किसी आ, मतलब ट्रैप में फंस चुके हो, ये बोल सकते हो। लोकतंत्र का मतलब होता क्या है कि लोगों का तंत्र व्यवस्था जहां पे सब कुछ लोगों के अंतर्गत रेगुलेट किया जाए, ठीक है। आप किसको वोट दोगे, आप क्या खाओगे, क्या पहनोगे, कहाँ जाओगे, कहाँ बैठोगे, ठीक है, क्या करोगे, क्या देखोगे, क्या पियोगे, क्या खाओगे, जो भी चीज़ें ना, कहाँ घूमोगे, कहाँ रहोगे, तो वो सब कुछ आपको करने की आज़ादी है और यही लोकतंत्र कहलाता है। सिंपल सी बात है, ठीक है। मैं कौन सा वीडियो बनाऊँ, कौन सा वीडियो नहीं बनाऊँ, ठीक है, क्या कर सकता हूँ, क्या नहीं कर सकता हूँ, किस तरह से क्या चीज़ है, मतलब किसी के अधिकारों को हनन किए बगैर जो भी चीज़ें मैं करता हूँ ना, वो लोकतंत्र कहलाता है, ठीक है। मेरा दिल क्या वीडियो बनाने का मैं बना रहा हूँ, ठीक है, मैं जो बोलना चाहता हूँ उस पर किसी की पाबंदी नहीं है, वो लोकतंत्र है। आप चीन में चले जाओ, वहाँ के प्रधानमंत्री, वहाँ के राष्ट्रपति के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकते, वहाँ पे जो अधिकारी होते हैं उनके खिलाफ आप कुछ नहीं बोल सकते, अगर उनकी सेना सही से वर्क नहीं करते तो उनके खिलाफ आप क्वेश्चन नहीं कर सकते। पर भारत के अंदर में देखोगे सेना वर्क क्या करती है क्या नहीं करती है वो पूरी दुनिया को पता है भारत की सेना के सक्षमता के बारे में, पर फिर भी यहाँ पे क्वेश्चन किए जाते हैं कि भैया आप तो रेप करते हो, आपने तो कुछ किया ही नहीं, इस तरह से कई बार क्वेश्चन किए जाते हैं और वही इलेक्शन के टाइम पे चीज़ें बदलती हुई हमें देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप किसी पार्टी का देख रहे हो ना कि लोकतंत्र खतरे में है, इतना बोलने के बाद बंदा वो बाहर घूम रहा है ना, तो वो सबसे बड़ा फ्रॉड है, ठीक है। लोकतंत्र खतरे में बोलने का मतलब वो सबसे बड़ा फ्रॉड है, सबसे बड़ी चीज़।
और लोकतंत्र खतरे में क्या होता है ना, जैसे आप अगर कभी आपातकाल की कई सारी बुक्स आपको दिख जाएंगी, ठीक है, जो इमरजेंसी का टाइम था उसको पढ़ो, आपको रियल में समझ में आएगा लोकतंत्र होता क्या है, ठीक है, लोकतंत्र था क्या वो आप समझो, ठीक है। जब बड़े-बड़े सिंगर्स को ना गाने गाने की आज़ादी नहीं थी तो वो समझो, राइ-, जो राइटर्स होते पोएट्स होते थे वो लिख नहीं सकते थे वो समझो, ठीक है। अंग्रेजों के टाइम में किस तरह की व्यवस्था थी वो समझो, वो आपको समझ में आएगा लोकतंत्र होता क्या है असली, ठीक है। उस समय वैल्यू ऑफ लोकतंत्र, डेमोक्रेसी का मतलब समझ में आएगा। आप कभी अफगानिस्तान जाओ, ठीक है, किसी, अ, दूसरे कंट्री में जाओ जहाँ पे लोकतंत्र व्यवस्था नहीं है, ठीक है, वहाँ पे जाकर देखो कि किस तरह से क्या चीज़ें होती है, तब आपको समझ में आएगा लोकतंत्र होता क्या है। भारत के अंदर में रहकर बोलना बहुत ईजी है कि लोकतंत्र खतरे में है, तो आधुनिक विश्व के अंदर में लोकतंत्र क्या है ये आपको बताना है। ये वाला जो चैप्टर है ना पहले नहीं था, इसके अंदर में थोड़ा अलग तरीके से ऐड करके डाला गया है, तो आपको अच्छे से पढ़ना है और डिटेल में बताना है। टॉपिक कुछ नए हैं। आधुनिक विश्व के अंदर में लोकतंत्र देखोगे तो किस तरह से है कि लोगों के अधिकारों को लेकर किस तरह से रेवोल्यूशन आई, किस तरह से क्रांति हुई, क्या-क्या अधिकार दिए गए, किस तरीके से चलता है, लोगों की क्या, आ, डिमांड है, किस तरह से लोगों के लोकतंत्र के ऊपर में प्रहार किया जाता है, किस तरह से लोगों के अधिकारों को दबाया जाता है, वो सारी चीज़ें भी आती हैं वहाँ पर भी आप उसको देख सकते हो। लोकतंत्र के समक्ष चुनौतियाँ क्या हैं, किस तरह से कौन-कौन सी चैलेंजेस आते हैं लोकतंत्र के समक्ष में। अब देखो इतनी बड़ी जनता है, सभी के अधिकारों को हम नहीं रख सकते, ठीक है, कुछ ना कुछ यहाँ पे इंपैक्ट आती हैं, तो किस तरह से क्या चुनौतियाँ आती हैं लोकतंत्र के अंदर में, कैसे सभी के अधिकारों को हम रक्षा नहीं कर सकते, ठीक है, किस तरह से फंडामेंटल राइट सभी तक नहीं पहुंच पाते, तो इन सभी को लेकर ना क्या चुनौतियां आपके हिसाब से वो आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है, ठीक है, इसको यहाँ पे बताना होगा। चैप्टर नंबर सेवन जहाँ पे हम बात करते हैं कल्याणकारी राज्य के बारे में। देखो बहुत सारे इतिहासकार थे, बहुत सारे राजनीतिक विशेषज्ञ थे जो ये कल्पना करते थे कि ऐसा राज्य हो जो कल्याणकारी कार्य करे। कल्याणकारी राज्य का मतलब ये होता है कि जो लोगों की भलाई के लिए कार्य करे, जो लोगों के हित के लिए कार्य करे, ठीक है, लोगों तक जो एक अच्छा मैसेज है ना वो पहुंचे, हित के कार्य के लिए वहाँ पे कार्य करे, इस तरह से कल्याणकारी राज्य का डेफिनेशन बनकर आता है। कल्याण मतलब किसी का कल्याण के लिए कार्य करना, ठीक है। तो कल्याणकारी राज्य का डेफिनेशन ये रहा कि जो भी गरीब है और जो भी, अ, ऐसा वर्ग है जो सक्षम नहीं है उसके लिए हमें कार्य करना है, तो कल्याणकारी कार्य के तौर पर उसको देखा जाता है। तो कल्याणकारी राज्य का मतलब क्या था कि एक ऐसा राज्य की स्थापना की जाए जो सभी के लिए समान तौर पर वर्क करे, तो उसको हम कल्याणकारी राज्य के तौर पे देखते हैं। यहाँ पे कल्याणकारी राज्य का जो अगर आप देखोगे किसके संदर्भ में बात किया जाता है तो इंग्लैंड के संदर्भ में, जर्मनी के संदर्भ में, जापान के संदर्भ में आता है क्वेश्चन कि कल्याणकारी राज्य है क्या, इन राज्यों के संदर्भ में बताइए कल्याणकारी राज्य का इंपैक्ट क्या रहा, ठीक है। तो जर्मनी के तौर, जर्मनी, इंग्लैंड और जापान को कल्याणकारी राज्य के तौर पर देखा जाता था, तो किस तरह से क्या कल्याणकारी राज्य होते हैं, क्या इनके संदर्भ में किस तरह से ये कल्याणकारी राज्य हैं, इसको आपको यहाँ पे बताना होता है, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर एट। चैप्टर नंबर एट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम आता है राष्ट्रवाद के बारे में। देखो अब आपका राज्य का उदय हो चुका है, राज्य के उदय के बाद आपने कल्याणकारी राज्य के बारे में पढ़ लिया कि भैया इस तरीके से नौकरशाही व्यवस्था के बारे में पढ़ लिया कि राज्य को इस तरह से रेगुलेट किया जाता है। अब राज्य के अंदर में रहने वाले जो लोग हैं उनको समझ में आ गया कि राज्य ये है, राज्य को चलाने वाले लोग ये हैं, लोकतंत्र ये है, जो मेरे अधिकार मिले वो लोकतंत्र के अंदर में आ गए, और लोग जो राज्य के अंदर में मेरे लिए कार्य किया जा रहा है वो कल्याणकारी राज्य के अंतर्गत आ गए।
अब जो मेरी भावनाएं हैं उसका क्या, तो मेरा जो देश है, जो मेरा जगह जो मुझे दिया गया, जिस जगह पर मैं रहता हूँ, उसके प्रति अगर मेरी कोई भावना है कि सर्वोपरि मेरा राष्ट्र हो, तो वो कहलाएगा राष्ट्रवाद। राष्ट्र को लेकर, जमीन को लेकर जो भावना होती है कि मेरा देश, मेरा राष्ट्र, मेरा जमीन सर्वोपरि हो, उसको हम राष्ट्रवाद के तौर पे देखते हैं। ठीक है, राष्ट्रवाद के अंतर्गत आप क्या होता है, अपने देश को, अपने जो भूमि होती है उसको हम सर्वोपरि मानते हैं, सबसे ऊपर मान के चलते हैं, तो इसको हम राष्ट्रवाद के तौर पर देखते हैं। ठीक है, समझ में आता है? यहाँ पे आपका राष्ट्रवाद आ जाएगा। राष्ट्र और राष्ट्रवाद होता क्या है? राष्ट्रवाद, राष्ट्र का मतलब होता है जमीन, भूमि, जो एक सीमा का टुकड़ा जो है ना, सीमावर्ती जो क्षेत्र है ना, उसको हम राष्ट्र के तौर पे देखते हैं। ये बाउंड्री हुई, ये राज्य का बाउंड्री हुई ना, तो ये जब किसी की सीमा डिसाइड की जाती है ना कि ये वाला तेरा एरिया है, यहाँ से यहाँ तक ही रहने वाला है, तो ये आपका राष्ट्र कहलाता है। इसके अंदर में रह रहे लोग रह रहे, एक व्यवस्था है, उसको हम राष्ट्र के तौर पर देखते हैं। और उस राष्ट्र के प्रति जो भावना है, आपकी जो विचार है, वो आपकी राष्ट्रवाद कहलाती है। ठीक है, आज के समय में जो राइट विंग पॉलिटिक्स के लोग हैं वो सिर्फ राष्ट्रवाद को मानते हैं। बाकी अगर आप देखोगे लेफ्ट विंग के लोग, तो उनका राष्ट्रवाद का डेफिनेशन अलग है राइट विंग से। ठीक है, और राइट विंग का जो विचारधारा है वो राष्ट्रवाद का एकदम अलग है, जबकि लेफ्ट विंग का विचारधारा राष्ट्रवाद का अलग है। जो कोई स्टूडेंट के पास नॉलेज हो ना, राइट विंग की राष्ट्रवाद अलग क्यों है, और राष्ट्रवाद तो मतलब दोनों का एक ही होना चाहिए। एक भूमि मतलब ज़मीन के लिए, एक भूमि के लिए, एक राष्ट्र के लिए, एक राज्य के लिए, ठीक है, जो भावना हो वो राष्ट्रवाद कहलाए। ठीक है, और राष्ट्र के हित के लिए ही वो भावना होती है हमेशा। ठीक है, उसके नुकसान के लिए नहीं कि भारत के टुकड़े हो जाए, भारत तेरे नुकसान हो जाए, तो वो राष्ट्रवाद किस प्रकार का। ठीक है, अगर मान लो मैं जिस घर में रहता हूँ, मेरे लिए मेरा मतलब बाउंड्री है, अगर मैं इस घर का ही नुकसान की बात करूंगा तो राष्ट्रवाद किस प्रकार का? राष्ट्रवाद मतलब उसके हित के लिए जो भावना हो मेरी, वो राष्ट्रवाद। ठीक है, तो लेफ्ट विंग और राइट विंग के जो लोग हैं, दोनों के राष्ट्रवाद की विचारधारा अलग अलग है। तो अगर किसी भी स्टूडेंट के पास नॉलेज हो कि ऐसा क्यों, तो आप कमेंट करके बता सकते हो कि ये विचारधारा इस तरह से इस तरह से है। ठीक है, और बताना रीज़न क्या है, मुझे कई बार इसके लिए कन्फ्यूजन होता है, तो एक बार ज़रूर आप बता सकते हो। चैप्टर नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर नाइन की अगर मैं बात करूँ तो चैप्टर नंबर नाइन के अंदर में आपका पूंजीवादी उद्योगीकरण के अंदर में क्वेश्चन बनकर आता है। पूंजीवादी उद्योगीकरण है क्या? तो पूंजीवादी उद्योगीकरण के अंदर में आता है कि किस तरीके से पूंजीवादी व्यवस्था, अब देखो राष्ट्र आपका बन गया, राष्ट्र के प्रति आपकी भावना आ गई, तो राष्ट्र को चलाने के लिए पैसा वैसा भी तो चाहिए, कंपनी वंपनी भी तो चाहिए, नौकरी भी तो चाहिए लोगों को। तो नौकरी कहाँ से मिलेगी, अपने आप तो पैदा नहीं होगा ना। तो उसके लिए पूंजीवादी उद्योगीकरण इंडस्ट्रीज की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पर पूंजीवादी उद्योगीकरण की शुरुआत की जाती है। किस तरीके से पूंजीवादी उद्योगीकरण वर्क करता है, कैसे रेगुलेट किया जाता है। पूंजी मतलब होता है कैपिटलिज्म, जो आपने पैसा लगाया उसके थ्रू आपने इंडस्ट्री स्टार्ट करी, आपके पास साइंस पहले से ही था, आपने तकनीक का इस्तेमाल किया, लोगों को रोजगार दिया, तो किस तरीके से वो वर्क करता है। औद्योगिकरण के विभिन्न चरण कौन कौन से हैं, ठीक है, ब्रिटेन के अंदर में, फ्रांस के अंदर में, जर्मनी के अंदर में औद्योगिकरण के जो चरण थे उसके बारे में बताना है, इंडस्ट्रीज के चरण, ठीक है, किस तरह से डेवलपमेंट हुआ, विकास हुआ औद्योगिकरण के अंदर में, किस तरह से विस्तार हुआ, वो आप यहाँ पे बताओगे। साथ ही साथ कृषि की और औद्योगिकरण के अंदर में हम बात करेंगे। कृषि की देखोगे पहले आप ना हल से और फावड़े से खेत के अंदर में जुताई की जाती थी, आज ट्रैक्टर और आधुनिक कई सारी तकनीक है जिससे हम करते हैं। वो तकनीक कैसे आया? तो औद्योगिकरण से आया, ठीक है। उन तकनीकों के जरिए आपका जो सिंचाई की व्यवस्था की बात करो, बाकी चीज़ों की बात करो, वो बहुत ईजी हो गया, ठीक है। तो ईजी होने के कारण से आपका पैदावार बढ़ गया, आपकी जो वर्क है, प्रोसेस है, वो कम हो गया। तो इस तरीके से क्या है औद्योगिकरण, वो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। चैप्टर नंबर टेन की हम बात करें, चैप्टर नंबर टेन के अंदर में हम देखेंगे सोवियत क्रांति के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। सोवियत क्रांति है क्या? तो भाई 1917 की अगर हम बात करें तो 1917 के अंदर में रूस के अंदर में रूसी क्रांति की शुरुआत होती है। रूसी क्रांति के शुरुआत के साथ यहाँ पे देखा जाता है कि किस तरीके से रूस के अंदर में एक नई विचारधारा का उदय हुआ। रूस के अंदर में 1917 से पहले वहाँ पे एक राज्य व्यवस्था का शासन था, राजा का शासन था, ठीक है। राजा का नाम क्या था आप कमेंट करके बता सकते हैं। उन्नीस सौ सत्रह से पहले जो राजा था जिसका रेगुलेशन रूस के अंदर में चलता था, उनका नाम क्या था, ठीक है, आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो यहाँ पे सोवियत क्रांति के अंदर में एक नई व्यवस्था, एक नई विचारधारा की शुरुआत होती है। इससे पहले अगर आप देखोगे समाज के अंदर में कौन सी व्यवस्था थी, तो पूंजीवादी व्यवस्था वर्क कर रही थी, ठीक है, पूंजीवादी व्यवस्था चल रही थी। और जो ये विचारधारा होती है ना, वो समाजवाद की विचारधारा होती है, जहाँ पे समाज के बारे में बात की जाती है। इससे पहले अगर आप देखोगे जो विचारधारा थी पूंजीवादी थी, साथ ही साथ उन्नीस सौ सत्रह के अंदर में समाजवादी विचारधारा का इंट्रोडक्शन होता है। समाजवादी उद्योगीकरण के बारे में लोग बात करते हैं कि समाज के सभी वर्गों के ऊपर में समान अधिकार होने चाहिए, सभी वर्गों का समान अधिकार के साथ आगे बढ़ना चाहिए, और समाजवादी उद्योगीकरण किस तरह से रूल आउट होता है इसके बारे में बात किया जाने लगा। तो सोवियत क्रांति जो उन्नीस सौ सत्रह के अंदर में हुई, जहाँ पे समाजवादी विचारधारा की शुरुआत की जाती है। आगे बढ़ते इसको डिटेल में और एक चैप्टर आएगा रूसी क्रांति के बारे में, तो उसको हम डिटेल में पढ़ेंगे जिससे आपको समझ में आए। चैप्टर नंबर इलेवन जहाँ पे हम बात करते हैं साम्राज्यवाद के बारे में। देखो दो चीज़ें आती हैं, एक होता है उपनिवेशवाद और दूसरा होता है साम्राज्यवाद। चैप्टर नंबर इलेवन और ट्वेल्व। उपनिवेशवाद के अंदर में क्या होता है, उप मतलब होता है किसी के ऊपर, उप निवेश मतलब होता है इन्वेस्टमेंट, और वाद मतलब उसके करना, ठीक है। तो किसी देश के ऊपर में आपने अपना इन्वेस्टमेंट किया तो वो कहलाता है उपनिवेशवाद। इन्वेस्टमेंट कहने का मतलब इस तरह से नहीं है कि भैया मैं भारत के अंदर में दस रुपये लगाऊंगा, ठीक है, शेयर मार्केट के इस कंपनी के ऊपर मैं दस रुपये लगा रहा हूँ, वो इन्वेस्टमेंट, वो वाला इन्वेस्टमेंट नहीं है। जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के अंदर में आई, उसने बोला हमें व्यापार करेंगे, ठीक है, भारत के अंदर में आई, धीरे धीरे क्या वो पूरे भारत की व्यवस्था को रेगुलेट करने लगी। तो उसने पहले अपना टाइम दिया, समय दिया, बाकी चीज़ें करी, उसने हमारी चीज़ों को चेंज नहीं किया, हमारी व्यवस्था को चेंज नहीं किया, उसने हमारी व्यवस्था को रेगुलेट किया, ठीक है, अपने ही हिसाब से चलाना स्टार्ट किया, वो उपनिवेशवाद कहलाया, ठीक है। हम किसी देश की जो व्यवस्था होती है उसको अपने हिसाब से चलाते हैं, अपने तरीके से चलाते हैं, अपने फ़ायदे के लिए चलाते हैं, तो उसको हम उपनिवेशवाद कहलाते हैं। जिस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी ना, उसी तरह से आज के समय में बड़ी बड़ी कंपनियां आती हैं। आपने भोपाल गैस कांड के बारे में सुना होगा, एक तरह से वो भी उपनिवेशवाद का ही एग्जाम्पल आप लेके चल सकते हो कि वो बड़ी कंपनी आई, उसने अपने हिसाब से उस व्यवस्था को चलाया, उतने ही दायरे के अंदर में चलाया, और जो भी था फ्रॉड करके भाग गई, ठीक है। तो वो चीज़।
साम्राज्यवाद के अंदर में क्या देखने के लिए मिलता है कि जैसे कोई भी देश, मान लो ये भारत है, भारत ने किसी को अपना गुलाम बनाया, ठीक है, किसी के ऊपर अपना आधिपत्य स्थापित किया, आधिपत्य स्थापित करने के बाद ना ये पूरा जो इलाका है उसको अपनी सीमा के अंदर में मिला लिया, तो उसको हम कहते हैं साम्राज्यवाद, मतलब सीमा का विस्तार करना, ठीक है। जबकि उपनिवेशवाद के अंदर में हम सीमा का विस्तार नहीं करते। वहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी ना, वो भारत के मतलब आज़ाद होने के बाद भी ना वो ब्रिटेन इंडिया के तौर पे देखा जाता, ब्रिटिश इंडिया के तौर पे देखा जाता था कि भैया जो भारत है ना ये ब्रिटिश इंडिया का पार्ट है, ठीक है। यहाँ पे भारत को ब्रिटिश नहीं बनाया गया था, ठीक है। अगर आप देखोगे जो मतलब अगर आप जितने भी यूरोप के अंदर में जो इस तरह की विस्तारवाद की जो नीति थी जितने जितने का भी, वो ज़्यादातर आपको साम्राज्यवाद के तौर पे देखने के लिए मिलेगा, उपनिवेशवाद के तौर पे नहीं। ब्रिटेन ने क्या किया, जितने को भी अपना गुलाम बनाया ना वो ज़्यादातर उपनिवेशवाद कायम अपना किया सभी के ऊपर में, क्योंकि उसने उसको कब्जा किया प्रॉपर तरीके से, उसको रेगुलेट किया, पर अपने अंदर शामिल नहीं किया। पर आप ब्रिटेन के अलावा किसी और देश की देखोगे पॉलिसी को, तो उन्होंने साम्राज्यवाद की पॉलिसी अपनाई थी, जहां पे उसकी सीमाओं का विस्तार करना स्टार्ट करते हैं, अपनी सीमाओं का विस्तार स्टार्ट करना स्टार्ट करते हैं, और जो उसकी राज्य की सीमा पहले इतनी थी उसको बढ़ाकर इतनी कर दी गई। तो इस तरीके से चीज़ें चलती हैं। विऔपनिवेशीकरण का क्या मतलब होता है? उपनिवेशीकरण मतलब किसी के ऊपर में अपना आधिपत्य स्थापित करना, और विऔपनिवेशीकरण उसका अपोजिट कि उसके ऊपर किसी के ऊपर में आधिपत्य स्थापित नहीं करना, ठीक है, नहीं करने देना, नहीं करना, इस तरीके से चलती हैं। भारत के अंदर में जो राइट विंग के लोग हुआ करते थे, जो राष्ट्र हित की बात क्या करते थे, उन्होंने विऔपनिवेशीकरण का बहुत जोर शोर से विरोध मतलब समर्थन किया था, और यहाँ पे विऔपनिवेशीकरण की मांग स्टार्ट करी थी। एक टाइम पे ऐसा था, इसको लेकर कई सारी क्रांति किया जाने लगा था, और विऔपनिवेश विऔपनिवेशीकरण की जो विचारधारा थी यहाँ पे एग्रेसिव तौर पे यहाँ पे आगे बढ़ता है, विकसित होता है। उपनिवेशीकरण किसी के ऊपर में अपना आधिपत्य स्थापित करना, विऔपनिवेशीकरण इसका विरोध करना, उपनिवेशीकरण का विरोध करना, ठीक है, विऔपनिवेशीकरण कहलाता है, ठीक है। समझ में आता है। चैप्टर नंबर थर्टीन, चैप्टर नंबर फोर्टीन की अगर हम बात करें, अब देखो एक राज्य बन गया, और भी कई तरह के राज्य बने होंगे, उसके अधिकारों की बात कर ली, उसको वहाँ पे फैक्ट्री लग गई, पूंजीवाद औद्योगिकरण की शुरुआत हो गई, समाज के अंदर में जो विचारधारा उसके बारे में हमने बात कर ली। अब राज्य किस प्रकार का उपनिवेशवाद है, साम्राज्यवाद है, उसके बारे में भी हमने बात कर लिया, विऔपनिवेशीकरण क्या होता है वो भी समझ में आ गए। अब जो लोग हैं ना एक राज्य में रहने वाले, इस राज्य में जो रहने वाले लोग हैं ना, अब इनका विचार हुआ कि भैया अब हम इधर नहीं रहेंगे, यहाँ पे जो केजरीवाल जी हैं वो बहुत गलत है, यहाँ पे दारू बांट रहे हैं, भैया मेरा बच्चा खराब हो जाएगा, दारू पीने लगेगा, ठीक है, या बच्चा सोच रहा है मेरे पापा दारू पीने लगेंगे, तो उन्होंने डिसाइड किया यहाँ से उठ के हम चले जाएंगे भैया गुजरात या बिहार, बिहार तो बेकार है, गुजरात जाइए, ठीक है। तो गुजरात गए क्योंकि भैया वो ड्राई स्टेट है, ड्राई स्टेट है तो वहाँ पे भी दारू मिलेगा नहीं, तो इस तरीके से गुजरात चले गए। तो जो ये पूरी व्यवस्था है ना कि इस राज्य से निकलकर, दिल्ली से निकलकर गुजरात पहुंचा जो बंदा, ठीक है, तो उसका रीज़न क्या था, दारू, ठीक है। तो वो जो पूरी व्यवस्था वो कराता है प्रवासन या अवसान, ठीक है, ये इस तरह से कहलाता है। अब इसके कारण क्या हो सकते हैं भैया, तो यहाँ पे बोल सकते हैं केजरीवाल का दारू, ठीक है, दारू अगर नहीं होता तो वो बंदा दिल्ली में ही रहता, ठीक है, दारू के कारण से क्या चला गया, गुजरात चला गया, ठीक है, समझ में आता है। अब यहाँ पे जो केजरीवाल के समर्थक स्टूडेंट होंगे ना, वो बोलेंगे केजरीवाल ने तो बहुत काम किया। भैया काम तो किया, दारू के ऊपर भी तो काम किया, पर दारू के ऊपर तो बोलते ही नहीं है वो, ठीक है, ये चीज़।
तो कहने का मतलब एक ऐसा टाइम पीरियड आ चुका था ना जब लोग एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हो रहे थे। कई सारे रीजंस थे। रीजंस मेनली हो सकता है प्राकृतिक आपदाओं के कारण से, रोजगार के कारण से, ठीक है, अधिकारों के कारण से, व्यवस्था के कारण से। हम जो मैं मैं अपनी बात करूँ तो हम बिहार के रहने वाले हैं, ठीक है, बिहार के पटना से। जो वहाँ की व्यवस्था थी उस तरह से नहीं थी कि जो हमारी चीज़ों को फुलफिल कर सके। एजुकेशन सिस्टम इतना इम्प्रूवमेंट नहीं था, अभी भी नहीं है। वहाँ पे जो सुविधाएं चाहिए थी वो नहीं थी, जॉब नहीं था, ठीक है, जॉब तो है ही नहीं, अभी भी नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद पापा यहाँ पे मतलब एक तरह से विस्थापित हुए और यहाँ पे हम सारे आगे विस्थापित होकर यहाँ पे रहने लगे, प्रवासन या अवसान कह सकते हो इसको, ठीक है। कारण यहाँ पे जो मैंने बताया कि एजुकेशन हो गया, जॉब हो गई, ठीक है, सुविधाएं हो गई, वो सारी चीज़ें मेन पर्पज़ ले सकते हैं यहाँ पे कारण के तौर पे, ठीक है। तो इस तरह से किस किस तरह से विश्व के अंदर में विस्थापित हुए लोग, इसके बारे में बात किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपको बताना रहेगा। चैप्टर नंबर फिफ्टीन की अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय राज्य व्यवस्था के बारे में। देखो, अब एक राष्ट्र के तौर पे एक राज्य की किस तरह से व्यवस्था होती है, राष्ट्रीय राज्य व्यवस्था किस प्रकार से, किस तरह से रेगुलेट किया जाता है राज्य को, ठीक है, यहाँ पे बात की जाती है। साम्राज्यवाद और राष्ट्रीय राज्य व्यवस्था क्या है। साम्राज्यवाद के अंदर में ये देखा जाता है कि भैया सारे जो साम्राज्यवाद, यही वाला टॉपिक है इधर वाला, साम्राज्यवाद किस तरह से किसी की सीमा का हम विस्तार कर रहे हैं, ठीक है, ये आ गया। और राष्ट्रीय राज्य व्यवस्था उसको किस तरह से रेगुलेट किया जाता है, किस तरह से चलाया जाता है, किस तरह से एक राज्य को मूव किया जाता है, उसको आपको यहाँ पे बताना है, उसकी व्यवस्था क्या होती है वो आपको एक्सप्लेन करना है। चैप्टर नंबर सिक्सटीन की अगर मैं बात करूँ, चैप्टर नंबर सिक्सटीन के अंदर में आता है बीसवीं सदी के राजनीतिक प्रतिद्वंदताएं। अब बीसवीं सदी के अंदर में कौन कौन से कंपटीशन का दौर चल रहा है, क्या क्या चीज़ें हैं राजनीति के अंदर में। अब देखो बीसवीं शताब्दी की अगर आप बात करोगे तो बीसवीं शताब्दी के अंदर में जैसे आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है ना, उसके बाद का जो पूरा टाइम पीरियड है ना वो राजनीतिक प्रतिद्वंदताएं के तौर पे देखा जाता है, राजनीतिक कंपटीशन के तौर पे देखा जाता है। रीजन क्या रहता है? रीजन रहता है शीत युद्ध। बीसवीं शताब्दी के अंदर में सबसे बड़ी टकराव क्या होती है, शीत युद्ध की मानी जाती है। शीत युद्ध के कारण एक ऐसी स्थिति बनती है जहां पे कभी ना कभी रक्त रंजित चीज़ें हो सकती हैं, लड़ाई हो सकता है। शीत युद्ध होता क्या है तो विदाउट रक्त का ना एक तरह से वॉर चल रहा है, ठीक है, कि किसी भी सेकंड ना थर्ड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो सकता है। तो शीत युद्ध की एक स्थिति थी। और बीसवीं शताब्दी शीत जैसे ही आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है ना तो उसके बाद राजनीतिक प्रतिद्वंदिताएं बढ़ जाती हैं। इसका रीज़न क्या रहता है, हथियारों की होड़ लग जाती है देशों के बीच में। देश जो होते हैं वो दो गुटों के अंदर में बढ़ जाते हैं कि भैया ये वाला गुट तेरा, ये वाला गुट मेरा, ठीक है। दोनों तरफ से कंपटीशन चल रहा होता है कि मैं ज़्यादा पावरफुल, मैं ज़्यादा पावरफुल, ठीक है, इस तरीके से चलता है। पीछे बैकग्राउंड में गाना बज रहा होता है, मेरे से यहाँ पावरफुल, ठीक है, इस तरह से चीज़ें चलती हैं। तो बीसवीं सदी के अंदर में क्या होता है, आप देखोगे सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर में अमेरिका ने सेकंड वर्ल्ड वॉर को खत्म किस तरह से किया, तो जापान के हिरोशिमा नागासाकी पे बम गिराकर खत्म कर दिया और एक तरह से डोमिनेंस दिखाया पावर के अंदर में कि भैया मैं हूँ जो भी हूँ मैं हूँ, ठीक है। अब जो सेकंड पार्टी है वो तो चुप रहेगी नहीं, वो भी कुछ एक्शन करेगी। तो कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति बनती थी ना कि मैं ज़्यादा पावरफुल हूँ तो मैं ज़्यादा पावरफुल हूँ, इस तरह से डोमिनेंस दिखाया जाता था पावर को लेकर, राजनीतिक व्यवस्था को लेकर, ठीक है। और वो जो इस तरह से इतना ज़्यादा हो जाता था ना कई बार एग्रेशन कि वो एक युद्ध जैसी स्थिति बनने की संभावना रहती थी। और पूरा जो एग्रेशन का दौर था ना बीसवीं शताब्दी के अंदर में, उसको हम शीत युद्ध के तौर पर डिफाइन करते हैं। शीत युद्ध का अगर आप डेफिनेशन देखोगे तो दिमाग से लड़ा जाने वाला युद्ध विदाउट रक्त रंजित, ठीक है, रक्त रंजित रहित, कि जहाँ पे खून खराबे की जरूरत नहीं है, उस तरह का युद्ध को हम शीत युद्ध के तौर पे देखते हैं, जहाँ पे किसी भी सेकंड एक मिस्टेक और वॉर स्टार्ट, ठीक है, पर वो वॉर नहीं हो पा रही है, किसी न किसी कारण से रुक जा रही है, वो शीत युद्ध कहलाती है। मतलब टेंशन का माहौल है, कभी भी कुछ किसी भी कारण से वॉर हो सकती है, तो यहाँ पे शीत युद्ध के तौर पे उसको देखते हैं। अब इसी गुटबाजी के तौर पे एक नया चीज़ देखने के लिए क्या मिलता है, शीत युद्ध के टाइम पर दो गुट बट जाते हैं, ठीक है। जैसे ही आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद राजनीतिक प्रतिद्वंद्विताओं के अंदर में दो गुट आपको सामने नजर आते हैं। एक तो हो जाता है आपका अमेरिका, दूसरा हो जाता है आपका सोवियत संघ, जिसका बाद में उत्तराधिकारी रसिया बनकर आता है, रूस बनकर आता है, ठीक है। तो सोवियत संघ यूएसएसआर हम जिसको बोलते हैं, ठीक है, यूएसएसआर। अमेरिका का एक अलग गुट हो गया, यूएसएसआर का अलग गुट हो गया, दोनों अलग तरह से कॉम्पिटिट कर रहे हैं, किस तरह से क्या चीज़ें चलेगा, तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन के अंतर्गत आ जाता है वो, ठीक है। और वो सॉरी गुटनिरपेक्ष आंदोलन के अंदर नहीं आते, यहाँ पे दो गुट बन जाते हैं और सभी कंट्री के पास में ऑप्शन होता है कि आप किस गुट के अंतर्गत जाते हो, अमेरिका का समर्थन करते हो या यूएसएसआर का समर्थन करते हो, ये सभी कंट्री के पास में एक ऑप्शन के तौर पर देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप देखोगे ना, ये ऑप्शन के तौर पे तो मिलता है कि आप अमेरिका के अंदर में चले जाओ या फिर इसके अंदर में चले जाओ, ठीक है, ये ऑप्शन के तौर पे रहता है। पर यहाँ पे एक अगला ऑप्शन क्या आता है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन का। अब ये गुटनिरपेक्ष आंदोलन है क्या? अगर आप गुटनिरपेक्ष आंदोलन की बात करो ना, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की, तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत किस तरह से हुई? कुछ नए देश जो उस टाइम पर आज़ाद हुए थे। अब देखो सेकंड वर्ल्ड वॉर आपका ना 1945 के करीब में खत्म हुआ, ठीक है। हिरोशिमा नागासाकी पे बम गिरा अक्टूबर नवंबर में, और उसके साथ में जापान का सरेंडर और बाकी चीज़ें हुई। उसके बाद वहाँ पे आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाता है। सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद बहुत सारी जो कंट्री थी, जैसे ब्रिटेन के जो अधीन में बहुत सारे कंट्री थे जो गुलाम बन रखे थे, उपनिवेश का वाद कायम कर रखा था ब्रिटेन ने, जर्मनी ने, जापान ने, बहुत सारी कंट्रियों को गुलाम बना रखा था। तो सारी जो कंट्री थी वो धीरे धीरे आज़ाद होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो जो नव जो स्वतंत्र देश थे, जैसे भारत जिसमें शामिल था, तो उनके पास ऑप्शन ये था कि भैया मैं चाहे अमेरिका की तरफ चला जाऊं या फिर सोवियत संघ की तरफ चला जाऊं। दो ऑप्शन थे कि मैं उस गुट में शामिल हो जाऊं या उस गुट में शामिल हो जाऊं। पर सभी के मन में एक डर था कि मान लो मैं अमेरिका की तरफ से शामिल हो जाऊं, अमेरिका की गुट में मिल जाऊं और यूएसएसआर बहुत पावरफुल हो और वो फिर से वॉर हो और हरा दे, फिर मैं गुलाम बन जाऊंगा। और मैं यूएसएसआर में मिल जाऊं फिर अमेरिका मुझे गुलाम बना लेगा, क्या पता। तो इस तरह के एक मन में ना डाउट था, सबके मन में एक डर था। तो जिसके बाद क्या किया जाता है, एक गुटनिरपेक्ष का एक प्रपोजल रखा जाता है, जिसे नाम के तौर पे भी देखा जाता है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के तौर पे भी मानते हैं इसको, एन ए एम, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट बोलते हैं इंग्लिश के अंदर में, इंग्लिश में। तो यहाँ पे इसका प्रपोजल रखा जाता है और यहाँ पे पांच देश जो होते हैं प्रथम जो संस्थापक देश के तौर पे, जिसमें भारत भी होता है, ठीक है, उसकी स्थापना की जाती है, जिसका मेन मोटिव क्या रहता है कि हम किसी भी गुटबाजी से दूर रहेंगे, गुटबाजी नहीं करेंगे, ठीक है, अलग एक व्यवस्था तौर पे स्थापित करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है, किसी भी कंट्री के साथ में मिलेंगे नहीं, किसी भी कंट्री से हमें लेना देना नहीं होगा। इस तरह से एक व्यवस्था की बात की जाती है और यहाँ से गुट निरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत होती है। शीत युद्ध का विश्व पर राजनीतिक पर क्या प्रभाव पड़ा, विश्व राजनीति के ऊपर में शीत युद्ध का क्या प्रभाव पड़ा, अगर हम इसकी बात करें तो एक तरह से ना हलचल था कि क्या हो सकता है, किस तरह से हो सकता है, अपनी स्वतंत्रता बनाए रखने का एक क्वेश्चन मार्क था सभी देशों के ऊपर में, ठीक है, दोनों दे, सभी देशों के ऊपर में एक वो दबाव भी था कि भैया आप किस गुट के अंदर में शामिल हो। जैसे अभी देखोगे यूक्रेन वॉर चल रहा है तो भारत के ऊपर में बहुत बार दबाव बनाया गया कि आप किसके तरफ से हो, ठीक है, क्या आप जो सैंक्शन लगे हैं रूस पे वो उसका समर्थन नहीं करते हो या करते हो, क्या है क्या नहीं है, रूस भी बोले अमेरिका भी बोले, तो भारत को जवाब देना मुश्किल होता है, ठीक है। इसी तरीके से उस टाइम पर भी ये चल रहा था, शीत युद्ध का दौर चल रहा था, भैया आप किसके समर्थन में हो, अगर आपको हथियार चाहिए, आपको चीज़ें चाहिए, सुविधा चाहिए तो अमेरिका के पास में ज़्यादा है, तो अगर आप मेरी तरफ हो तो मतलब रूस के खिलाफ हो, रूस की तरफ हो तो मतलब इसके खिलाफ हो। इस तरह से पूरी व्यवस्था थी, आप दोनों को साथ में लेके चल ही नहीं सकते, जिसके कारण से यहाँ पे गुटनिरपेक्ष आंदोलन का शुरुआत हुआ कि भैया हमें दोनों की जरूरत है, हम किसी एक के साइड में नहीं, दोनों के साइड में। तो ये चीज़ें चलती हैं। बीसवीं शताब्दी के अंत में विश्व राज्य व्यवस्था की शुरुआत किस तरह से हुई। अब जैसे ही मान लो बीसवीं शताब्दी का अंत होता है तो उसके बाद विश्व राज्य व्यवस्था किस प्रकार से चलता है। बीसवीं शताब्दी के अंत के साथ में सबसे पहले क्या देखा जाता है, यूएसएसआर का पतन हो जाता है, ठीक है, यूएसएसआर का अंत हो गया। यहाँ पर यूएसएसआर का अंत होने के साथ साथ में क्या देखा जाता है, यूएसएसआर के कई सारे टुकड़े बन जाते हैं और सभी छोटे छोटे देश के तौर पर विस्थापित हो जाते हैं और जो उसका उत्तराधिकारी होता है रसिया को बना दिया जाता है। साथ ही साथ जो जर्मनी होता है ना उसका यहाँ पे बंटवारा किया जाता है। जर्मनी का बंटवारा होता है बर्लिन और जो बर्लिन मतलब बीच में बर्लिन की दीवार खड़ी की गई थी उसको तोड़ दी जाती है और जर्मनी का एकीकरण कर दिया जाता है बीसवीं शताब्दी के अंत तक में, उन्नीस सौ इक्यानवे की अगर हम बात करें तो, ठीक है। जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ना जर्मनी को बंटवारा कर दिया जाता है और उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में इसका एकीकरण कर दिया जाता है जर्मनी का। तो ये कुछ इस तरह से इंपैक्ट हमें विश्व के अंदर में, विश्व व्यवस्था के अंदर में देखने के लिए मिलते हैं। यूएनओ का नए तौर पे फाउंडेशन किया जाता है और अलग तरीके से यहाँ पे शुरुआत होती है। उन्नीस सौ पैंतालीस में हो चुका होता है पर यहाँ पे पूरी तरीके से आगे अब बढ़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ें रहती है इस चैप्टर के अंदर में। चैप्टर नंबर अगर आप 17 पे जाओ, चैप्टर नंबर 17 के अंदर में हम बात करते हैं रूस में समाजवादी क्रांति के बारे में। रूस के अंदर में समाजवादी क्रांति किस तरह से विकसित हुई, किस तरह से उसका विस्तार हुआ। समाजवादी क्रांति की जो शुरुआत अगर आप देखोगे तो 1917 के अंदर में समाजवादी क्रांति की शुरुआत होती है, ठीक है। 1917 के अंदर में समाजवादी क्रांति की शुरुआत होती है जिसमें एक समाजवादी विचारधारा का इंट्रोडक्शन किया जाता है और समाजवादी क्रांति को कई सारे नामों से भी जाना जाता है, बोल्शेविक क्रांति, अक्टूबर की क्रांति, ठीक है, खूनी क्रांति, ऐसे ऐसे अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। तो आपको उन सभी चीज़ों को भी ऊपर में भी ध्यान रखना है कि किस तरह से किस नाम से क्वेश्चन बनकर आ रहा है। अब यहाँ पे क्या होता है कि समाज के अंदर में सभी लोग रहने वाले लोगों का जो अधिकार है वो समान है, ठीक है, समाजवाद के तौर पर चलना चाहिए। सभी धन पे, सभी चीज़ों पे सभी का अधिकार हो, किसी तरह का ना यहाँ पे पूंजीवादी का पूरी तरह से विरोध किया जाता है, ठीक है। पूंजीवादी के विरोध में इस विचारधारा का विकास किया जाता है जिसको हम समाजवादी क्रांति के तौर पे देखते हैं। और 1917 के अंदर में जो सत्ता परिवर्तन रूस के अंदर में होता है उसके बाद पूरे विश्व के अंदर में समाजवादी क्रांति की विस्तार करने के ऊपर में जोर दिया जाता है। समाजवादी जो व्यवस्था होती है, जो विचारधारा होता है, उसका विस्तार पर जोर दिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 18, जहां पे हम बात करते हैं आधुनिक विज्ञान के उदय और ऐतिहासिक व्यवस्था, इतिहास की व्यवस्था। अब देखो आधुनिक विज्ञान का उदय कैसे हुआ, नई नई तकनीक का उदय होना, नए समाज के अंदर में किस तरह से विज्ञान का प्रभाव पड़ रहा था उसके ऊपर में बात करना। तो जैसे ही विश्व के अंदर में एक शांति व्यवस्था स्थापित होती है उसके बाद विज्ञान का उदय किस तरह से हुआ, विज्ञान पर जोर किस तरह से दिया गया, इसके बारे में बात किया जाने लगता है, ठीक है। आगे हम देखें तो यहाँ पे आगे आपका आता है दिस वन, तो ये आपकी आधुनिक विश्व के अंदर में किस तरह से विज्ञान व्यवस्था थी ये हम बात करते हैं। यहाँ पे किस तरह से वर्क करता है, इसका उदय किस प्रकार से हुआ, ये आपको बताना होता है। अगला चैप्टर आपका आता है उन्नीसवां, जहाँ पे हम बात करते हैं यूरोप में शिक्षा विकास के बारे में। यूरोप के अंदर में शिक्षा विकास किस प्रकार से हुआ, मुद्रण प्रणाली व्यवस्था किस प्रकार का था, ठीक है, किस तरह से लोग जो थे मुद्रण प्रणाली व्यवस्था का विकास कर रहे थे, ठीक है, किस तरह से हुआ, ज्ञान क्रांति का उदय किस प्रकार से हुआ। प्रिंटिंग जो व्यवस्था थी ना, यहाँ पे बहुत तेज़ी से विस्तार होते हैं प्रिंटिंग व्यवस्था का, प्रकाशन व्यवस्था का, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको बताना, उसका विस्तार का बेनिफिट क्या मिलता है, यूरोप के अंदर में शिक्षा पद्धति का विस्तार किस प्रकार से होता है, किस तरह से शिक्षा क्रांति लाई जाती है यूरोप के अंदर में, ये आपको यहाँ पे बताना है। और बीसवीं शताब्दी के बाद ही यूरोप के अंदर में एक शांति व्यवस्था स्थापित होता है, क्योंकि पूरा जो first world war second world war का जो लड़ाई का स्थल देखोगे ना, पूरे युद्ध का जो स्थल था वो यूरोप ही माना जाता है। सबसे ज़्यादा जो क्षति हुई ना किसी को तो यूरोप को ही हुआ। तो यूरोप को हुआ तो यूरोप के अंदर में किस तरह से यहाँ पे अब आगे विस्तार होता है, ज्ञान क्रांति, विकास, विज्ञान, तो इसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। मुद्रण और प्रकाशन का ज्ञान क्रांति में योगदान। देखो आज के समय में जो बुक है आपकी कॉपी है, अगर ये होता ही नहीं, बुक पब्लिश ही नहीं होती, बुक छप के ही नहीं आती, तो आप पढ़ते कैसे? आप पेड़ के छाल के ऊपर में लिख कर तो पढ़ते नहीं, इतनी इजी बुक सभी तक पहुंचती नहीं, ठीक है। तो आज के समय में पैसा होना चाहिए, आप जाकर बुक खरीद लो, ऑनलाइन भी मिल रही हैं, सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, फ्री में भी मिल जाती हैं। तो किस तरह से ज्ञान क्रांति में योगदान दिया वो आप यहाँ पे बता सकते हो। चैप्टर नंबर 21, आधुनिक युद्ध प्रणाली की विशेषता। अब देखो आधुनिक युद्ध प्रणाली के अंदर में पहले के टाइम पे क्या होता था, घोड़े गाड़ी से लड़ते थे युद्ध, तलवार लेकर जाते थे, भाला लेकर जाते थे, एकदम पास पास में जाकर तलवार से चाकू से चापड़ मारते थे, घुसा दिए थे, ठीक है। अब वो चीज़ें खत्म हो गई, दूर से ना बैठकर स्नाइपर निशाना लगाता है और मार देता है, मर जाता है बंदा, ठीक है, वो चीज़ हो गया। अब वो भी ना व्यवस्था धीरे धीरे खत्म हो गई। अब बंदूक तोप वाला भी व्यवस्था धीरे धीरे खत्म हो रहा है। अब ये लड़ाई का मतलब ये नहीं कि बंदूक तोप लेके निकलेंगे, बिल्कुल भी नहीं भैया। मैंने अभी कल वीडियो देखा इसराइल और हमास का जो वॉर चल रहा है फिलिस्तीन का, तो उसके अंदर मैंने देखा इसराइल मतलब अपने घर में बैठा हुआ है, ड्रोन से वो भेजता है बम लेकर जाता है ड्रोन, ड्रोन थर्मल स्कैनिंग से स्कैन कर लेता है कि यहाँ पे इंसान है, बंदूक बंदूक के साथ में खड़े हो, पूरे पूरा स्कैन कर लेता है। और ऊपर से ही मतलब वो मतलब दो तीन सौ फीट ऊपर ही है, ठीक है, नीचे मतलब बंदे को पता भी नहीं है कि ऊपर मेरे ऊपर कोई ड्रोन उड़ रहा है, वो छुप कर बैठे हुए हैं, नज़र लगा रखे कि हम इसराइली जैसी सैनिक आएंगे तो उसको मार देंगे, ऊपर से बम छोड़ दिया, एक बार में ख़त्म, ठीक है, नो टेंशन, ना सैनिक का नुकसान ना कुछ हुआ, अगर वो ड्रोन को मार भी दे तो क्या दिक्कत है, ठीक है। तो इस तरीके से बेनिफिट हुआ, ये आधुनिक युद्ध प्रणाली के तौर पर विकसित हुआ, ठीक है, ड्रोन जो तकनीक है ये। उसके साथ साथ में आप देखोगे आज के समय में साइबर क्राइम जो होता है ना भैया, साइबर क्राइम वो अलग लेवल पे पहुंच चुका है, ठीक है। किसी देश को पंगु बनाना ना, किसी देश को ओ, हालत खराब करनी है ना, उस युद्ध प्रणाली के अंदर में साइबर क्राइम को लेकर चलते हैं, ठीक है। जब कोरोना का वॉर चल, युद्ध दौर चल रहा था कोरोना युग का, तो जितने भी देश वैक्सीन बनाने की कोशिश कर रहे थे तो दूसरा देश तो सोच रहा था साइबर क्राइम करवाओ उसके ऊपर में, ठीक है। साइबर क्राइम का ना कोरोना दौर में सबसे ज़्यादा विस्तार हुआ। साइबर क्राइम करने का मतलब क्या, उनका जो डाटा है ना वो चोरी कर लो, डाटा चोरी करके उसको बेचो। बहुत बड़े बड़े जो साइबर एक्सपर्ट होते हैं ना वो कई बार डाटा चोरी करते हैं, फिर उन कंपनी को ब्लैकमेल करते हैं, भैया मेरे पास तेरा डाटा है ले ले, नहीं तो बेच दूंगा, इस तरह से की जाती है। तो इस तरह से साइबर आज के समय जो आधुनिक युद्ध है ना, साइबर हो क्राइम के तौर पे देखा जाता है, ठीक है। इस तरह से वायरस जो कोरोना है एक तरह से ये भी आधुनिक युद्ध का ही पार्ट है कि देश को किसी तरह से पंगु ऐसा बना दो ना। पहले के टाइम में होता था कि सत्ता परिवर्तन करना है, बाकी चीज़ें करना है, आज के समय में ऐसा चीज़ें नहीं है। आप साइबर क्राइम कर दिए, आपकी बैंक की वेबसाइट ही हैक कर दी, आपके मान लो देश की किसी बड़े इंडस्ट्रीज़ की आपने पूरे वो हैक करके या वो उसका निकाल कर बेच दिया आपने मार्केट के अंदर में, तो वो चीज़ें आज के तौर पे प्रभावित करती हैं, आधुनिक युद्ध प्रणाली के तौर पे उसको देखा जाता है, ठीक है। अब अगला चैप्टर आपका आता है चैप्टर नंबर 22, जहाँ पे हम बात करते हैं सोवियत संघ का पतन। अब देखो मैंने आपको जैसे बताया उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में सोवियत संघ का पतन होता है, जिसमें कई टुकड़ों में बढ़ जाता है। उसका जो उत्तराधिकारी के तौर पर रसिया को माना जाता है। टुकड़ा होने का रीज़न क्या रहता है कि कई सारे राजनीतिक विफलताएं थी जिसके कारण से यहाँ पे टुकड़ा होता है, और आर्थिक असंगठता के कारण से यहाँ पे उसकी टुकड़े होते हैं। साथ ही साथ गोर्बाचेव करके सोवियत संघ के अंदर में एक नेता आते हैं जिनकी नीति होती है पुनर्विस्तार के बारे में, एक शॉर्ट सर्किट नीति के तौर पे लेकर आते हैं कि एकदम झटका देके ना जो आपका पूंजीवादी व्यवस्था उसकी ओर अग्रसर होने के लिए एक नीति लेकर आते हैं, ठीक है। उस नीति के कारण से जो सोवियत संघ की बची खुची कसर थी वो खत्म हो जाती है, वो पूरी तरह से उनकी कमर टूट जाती है, जिसके बाद यहाँ पे सोवियत संघ का पतन की ओर बढ़ता है और सोवियत संघ का पतन होता है। राजनीतिक सुधार और विफलता का कारण क्या था, तो गोर्बाचेव की नीति थी जिसके कारण से जो सुधार करने की कोशिश की गई वही उसकी विफलता का कारण बनता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे आप इन चैप्टर को एक्सप्लेन कर सकते हो। चैप्टर नंबर 23 जनसंख्या की परिवर्तन क्या है। देखो अगर आपकी स्वास्थ्य व्यवस्था अच्छी है तो आपकी जनसंख्या ऊपर बढ़ती है, स्वास्थ्य व्यवस्था खराब है तो जन आपकी जनसंख्या नीचे बढ़ती है। एजुकेशन सिस्टम अच्छा है आपका तो स्वास्थ्य व्यवस्था भी अच्छा होगा, वो आगे बढ़ेगा। एजुकेशन सिस्टम खराब है तो आपकी व्यवस्था जनसंख्या नीचे गिरेगा, ठीक है। साथ ही साथ मान लो आपकी इकोनॉमी अच्छी है तो आपकी जनसंख्या ऊपर बढ़ेगी, अगर इकोनॉमी ख़राब है तो आपका जनसंख्या नीचे गिरेगा। एजुकेशन सिस्टम अच्छा है तो भी आपका जनसंख्या नीचे गिर सकता है। तो ये कई सारे रीजंस होते हैं। किस तरह से क्या इम्पैक्ट रहती है जनसंख्या परिवर्तन का, किस तरह से परिवर्तन होता है। कोई भूकंप आ गया, कोई बाढ़ आ गया, कोई आपदा आ गई तो भी परिवर्तन होता है, ठीक है। व्यवस्था आप सक्षम नहीं हो चीज़ों को करने में तो भी इन चीज़ परिवर्तन को आपको फेस करने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे जनसंख्या की परिवर्तन होता क्या है वो आप यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे। चैप्टर नंबर 24 की अगर मैं बात करूँ, चैप्टर नंबर 24 जहाँ पे हम बात करते हैं पारिस्थितिक इकोलॉजी के बारे में, यूरोपीय उपनिवेशीकरण से पर्यावरण को हानि। देखो उपनिवेशीकरण से पर्यावरण को हानि तो हुई, भारत के अंदर में भी पेड़ों की कटाई बड़े लेवल पे की जाने लगी। भारत से जो पेड़ होते थे काट कर, जो भारत के संसाधन होते थे उसको लूट कर ब्रिटेन अपने देश में ले जाया करता था। शीत युद्ध के शीत युद्ध के टाइम के तो बात ही खत्म हो गई। फर्स्ट वर्ल्ड सेकंड वर्ल्ड के अंदर में ये बहुत बड़ी मात्रा में किया जाने लगा, ठीक है। एक तरह से संसाधनों का दोहन भारत के अंदर में बड़े लेवल पे किया जाने लगा, ठीक है। तो ये किस तरह से ना पारिस्थितिक इकोलॉजी को, इन्वायरमेंट को इम्पैक्ट हुआ यूरोपीय उपनिवेशिक कारण करण से, ये आप बता सकते हो। पारिस्थितिक इकोलॉजी होता क्या है ये आप एक्सप्लेन कर सकते हो, ये इंपॉर्टेंट रहता है। चैप्टर नंबर 25 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे उपभोक्तावाद से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, कस्टमर से लेकर उपभोक्तावाद है क्या, उपभोक्ता के अधिकार क्या होते हैं, किस तरह के कौन कौन से अधिकार उपभोक्ता के पास होते हैं, इसको लेकर आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना होता है, तो ये आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। चैप्टर नंबर 26 लास्ट चैप्टर है आपका। यहाँ पे बात की जाती है वैश्वीकरण के राजनीतिक और आर्थिक सामाजिक परिप्रेक्ष्य के बारे में। वैश्वीकरण के अंदर में राजनीतिक आर्थिक तौर पर क्या सामाजिक परिप्रेक्ष्य है वो आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना होता है, ठीक है। वैश्वीकरण मतलब क्या, जो ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं। आज के समय में अमेरिका की बात करो, अमेरिका का फ़ोन आप घर अपने पास चला रहे हो, एप्पल का फ़ोन चला रहे हो, ठीक है, जो गूगल है वो अमेरिका का है, ठीक है। दूसरे देशों की व्यवस्था को आज हम यूज़ कर पाते हैं ईजिली, तो वैश्वीकरण के कारण ही है, ग्लोबलाइजेशन के कारण ही है, ठीक है, भूमंडलीकरण के कारण ही है। आज बड़ी बड़ी कंपनियाँ, जो भारत की कंपनियाँ वो विदेशों में वर्क करती हैं, विदेशी कंपनियाँ हमारे भारत के अंदर वर्क करती है, तो किस तरीके से वैश्वीकरण का प्रभाव रहा राजनीति के अंदर में, आर्थिक के अंदर में, सामाजिक आर्थिक व्यवस्था के अंदर में, वो आप इसको यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार पूछा जाता है और इलेवन ट्वेल्थ के अंदर में भी आपने इसको पढ़ा होगा तो ईजी है, ईजी टू अंडरस्टैंड है। और इस पूरे बुक के अंदर में जो मॉडर्न वर्ल्ड की बुक है ना, इसमें जितने भी टॉपिक है ना, ज़्यादातर टॉपिक आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा है, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए इसको समझने के लिए। बीए के अंदर में भी ये टॉपिक रिपीट हुए हैं तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा समझने में और ईजिली आप इसको समझ सकते हो। मैं कोशिश करूँगा कि बाकी जो और भी बुक्स हैं आपकी M H history, M A history जो सेमेस्टर मोड के स्टूडेंट्स हैं, उनकी वीडियोज़ मैं जल्दी जल्दी लेकर आऊँ। बस यहाँ पे एक प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं जिसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। अगर आप हेल्प कर सकते हैं तो बहुत बहुत हम थैंकफुल रहेंगे। Now we are facing some financial problem जिसके कारण से हम वीडियोस काफ़ी समय से बना नहीं पा रहे, और ये ऑलमोस्ट मान सकते हो हम छः महीने बाद हमारी एक वीडियो आ रही है, ठीक है, छः महीने बाद ये वीडियो आई, तो बहुत एक लंबा गैप पड़ गया है और एजुकेशन के अंदर में इतना लंबा गैप ठीक होता नहीं है, पहली बात। तो मैं रिक्वेस्ट ये करूँगा कि ये हमारा यूपीआई बार कोड है, क्यू आर कोड है। आप जितने की भी मदद कर सकते हैं, आप इस कोड को स्कैन करके स्कैन करके आप हमें पे कर सकते हैं, जिससे हम बहुत ज़्यादा थैंकफुल रहेंगे। और आपका छोटा सा दिया गया मदद भी हमारे लिए हेल्पफुल रहेगा, जिससे क्या पता मैं वीडियो वापस बना पाऊँ और आपके लिए नए तरीके से नए अच्छे से वीडियोस अच्छे टॉपिक्स के साथ में अच्छे तरीके से लेकर आ सकूँ और रेगुलर आ सकूँ, वो इंपॉर्टेंट रहेगा और बाकी स्टूडेंट्स का भी इससे बहुत हेल्प होगा। तो प्लीज़ ट्राई करें हेल्प करने के लिए, आप इस नंबर पर भी पे कर सकते हैं किसी भी वे से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो ख़त्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.